नमस्कार दोस्तों, I hope guys आप सभी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं pi network के बारे में और आज आप सभी के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। आज मॉर्निंग के अंदर pi network ट्रेंड कर रहा था ट्विटर पे pi network लाइव करके, और आप सभी बाय कर सकते हो आईफोन और कार को इंडिया के अंदर पाई चैन मॉल से। हाँ दोस्तों, आप सबने सही सुना। और उसके साथ अभी के टाइम में pi network ने आपकी अकाउंट सिक्योरिटी को लेके बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें शेयर की है जो आप सभी को फॉलो करनी है। और उसके साथ अभी pi network ने केवाईसी को लेके एक बहुत बड़ा लेटेस्ट वर्जन अपडेट किया है, जिसके अंदर आप अपने नेम की जो भी गलती है या अदर कोई मिस्टेक है उन सभी चीज़ों को आप कुछ सेकंडों के अंदर ठीक कर सकते हो। और उसके साथ और भी बहुत सारी इंटरेस्टिंग चीज़ें पता लगेगी जो कि इंटरनेशनल न्यूज़ है। और उसके साथ एनएफटी को लेके, ब्लॉकचेन को लेके और भी बहुत सी चीज़ें आपको आज के वीडियो के अंदर देखने को मिलेगी। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एक छोटी सी मेरी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे ज़रूर प्रेस कर लें। चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पे रिफ्रेश कर देता हूँ एंड हम चलते हैं अपने फर्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों पहला अपडेट आ चुका है pi केवाईसी को लेके। बताया जा रहा है upgrade Pi browser to the latest version of patiently receive Pi KYC arrival. अभी के टाइम में आप सभी लोग अपने pi ब्राउजर को अपडेट करो, वहां पे कुछ लेटेस्ट चीजें अपडेट की गई हैं pi केवाईसी को लेके, ठीक है। अगर आप प्ले स्टोर से करना चाहते हो प्ले स्टोर से करो, जो एंड्रॉयड यूजर है और जो लोग एप्पल के यूजर हैं वो अपने जाके ऐप स्टोर से इसको अपडेट करें। यहाँ पे बहुत सारी चीजें अपडेट की गई हैं। अब हम बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट चीज के बारे में। pi network यहाँ पे जो फ्यूचर में आप सभी से pi फीस ले सकता है या नहीं ले सकता, और उसके साथ pi network का क्या प्राइस होगा, तो उस चीज को हम यहां पे बात करते हैं। Pi core team has no thoughts on revising Pi fee, but it does not rule out that it will be flexible, modified according to everyone's trading need in the future. यहाँ पे ऐसा पॉसिबल है फ्यूचर में कि कुछ माइनर परसेंट्स आपका यहाँ पे रेट देखने को मिल सकता है, चार्जेस देखने को मिल सकता है। यहाँ पे बताया जा रहा है अगर आप ट्रांजैक्शंस करोगे तो यहाँ पे 0.01 एज अ अमाउंट फिक्स किया जा सकता है और उसके साथ 1 से लेके 100 के बीच में ये हो सकता है, डिपेंड करता है आप कौन से गुड्स को बाय करते हो। और जो भी मैं आपको चीज बताने जा रहा हूं ये सिर्फ डेवलपर्स ने अपने आप में कॉन्वर्सेशन की है और इसी कॉन्वर्सेशन के अंदर जो pi network के फाउंडर हैं, सीईओ हैं जो कि निकोलस है, उन्होंने भी इंटरफेरेंस किया है, ठीक है। तो यहां पे बात हुई, फिर निकोलस जो कि फाउंडर है उन्होंने बताया है it is fixed to be 0.01, But we expect it is to decrease over time. और यहाँ पे बताया जा रहा है कि ऐसा हो सकता है कि पॉइंट जीरो वन आपको ट्रांजैक्शन फीस देनी पड़ सकती है, बट उसके साथ ये टाइम टू टाइम ये डिक्रीज होता रहेगा, जैसा कि यहाँ पे बताया जा रहा है एग्जाम्पल के थ्रू, ठीक है। और उसके साथ इन्होंने वापस पूछा है प्राइस को लेके कि एक्चुअली pi network का क्या कीमत होगी, तो बताया जा रहा है yes I have been seen transaction fee fixed at point zero one one pi, ठीक है, ये ट्रांजैक्शन फी हो गई। और बात की जाए pi के एक्सचेंजेस की, तो यहाँ पे एक आप सभी को वैल्यू पता होगी जो बहुत पॉपुलर है, तीन लाख चौदह हजार यूएस डॉलर के आसपास, जो कि स्क्रीन पे लिखा गया है, जो कि यहाँ पे लिखा है ब्रांडेड अबाउट, मतलब कि pi का जो ये अमाउंट लिखा गया है तीन लाख चौदह हजार, ये बेसिकली आपको पता होगा। अब बात करें मैथमेटिक्स टर्म में जो pi का लोगो होता है उसकी जो वैल्यू होती है 3.14 और 259 ऐसे करके वो इन्फिनिट तक जाती है, रुकती नहीं और जाती बढ़ती बढ़ती रहती है। तो यहाँ पे यही चीज़ बताई जा रही है कि एक ब्रांडिंग के हिसाब से यहाँ पे इस चीज़ को यूज़ किया गया था। और बताया जा रहा है if we accept the price of one Pi is, अगर हम एक्सपेक्ट करें कि प्राइस वन pi का तीन लाख चौदह हज़ार यूएस डॉलर्स होगा, देन ट्रांजैक्शन का जो रेट होगा पॉइंट जीरो वन pi हो सकता है, ठीक है। और यहाँ पे लिखा है pi will trans, translate to three one four one. यहाँ पे ध्यान से आप अमाउंट देखें, तीन हजार एक सौ इकतालीस डॉलर के आसपास बताया जा रहा है। Can one pay over three thousand as transaction fees, और यहाँ पे तीन हजार डॉलर के आसपास आपको ट्रांजैक्शन फीस पे करनी पड़ सकती है, जो कि दो लाख से तीन लाख के अमाउंट के बीच में है, तो इतना बड़ा अमाउंट। तो दोस्तों ये अमाउंट जो बताया जा रहा है वो किसके बिहाफ पे बताया जा रहा है, मैं आपको क्लियर करूं। अगर pi का एक pi का प्राइस तीन लाख चौदह हजार यूएस डॉलर होता है, जो कि करोड़ों अरबों का प्राइस है, करोड़ों अरबों का प्राइस है, लिटरली इतना बड़ा अमाउंट है, ठीक है। बट मैं आपको एक चीज़ रियलिटी बताता हूं कि इतना ज़्यादा प्राइस नहीं हो सकता, क्योंकि बिटकॉइन का ही प्राइस खुद बीस तीस हज़ार यूएस डॉलर के आसपास रहता है। तो pi network तो एकदम तीन लाख यूएस डॉलर की बात कर रहा है, तो ये बहुत बड़ा अमाउंट हो जाता है, ठीक है। और उसी चीज़ को लेके निकोलस क्या बोल रहे हैं, जो फाउंडर है वो क्या बोल रहे हैं, at some point Pi may be used as a much smaller democracy, for example थोड़ी अलग लैंग्वेज में लिखा है, the blockchain can support down to point zero one. इनका कहने का मतलब ये है चाहे कितना भी बड़ा अमाउंट हम रखेंगे बट हम उसका एक नॉमिनल परसेंटेज लेंगे और ना के बराबर लेंगे, जो कि पॉइंट जीरो वन होगा, जो कि बहुत कम है और वो भी धीरे धीरे करके डाउनफॉल में जाएगा। और यहाँ पे आप एक चीज़ को समझ सकते हो कि pi network का जो प्राइस की बात की जा रही है वो तीन लाख डॉलर के ऊपर बात की जा रही है, तो आप ये चीज़ अंदाज़ा लगा सकते हो कि जब प्राइस ऑफिशियली आएगा तो बहुत ही बड़ा प्राइस आप सभी को देखने को मिल रहा है। मतलब कि ऐसा हो सकता है कि बिटकॉइन के आसपास प्राइस देखने को मिले या आप सभी को इथीरियम के आसपास तो देखने को मिल सकता है, जो कि एक डेढ़ लाख के आसपास है। और ये चीज़ें जो ऑफिशियल कॉन्वर्सेशन है आप सभी के बीच में है। उसके साथ यहाँ पे बताया जा रहा है एक इंपॉर्टेंट चीज़ के बारे में सप्लीमेंट करके है। This response was recently express by the Pi core team member Jing crypto. Jing crypto करके एक मेंबर है जो पाई की डिस्कॉर्ड को संभालते हैं। और यहाँ पे बताया जा रही है, एक पिक्चर शो की जा रही है जहाँ पे पाई के फाउंडर ने रिप्लाई करते हुए बताया कि Pi network no plan to adjust Pi transaction fees in short time. और यहाँ पे साफ साफ क्लियर किया गया है कोई भी अभी आपको ट्रांजैक्शन फीस वगैरह देने की जरूरत नहीं है और इस टाइप का कुछ इंटरफेस देखने को मिलेगा, मतलब कि जीरो है, आपको इस चीज़ की टेंशन नहीं लेनी, ठीक है। और उसके साथ यहाँ पे आप देखो किस तरीके से हर एक कंट्रीज के अंदर पाइनियर्स किस तरीके से प्रमोशन कर रहे हैं, उनके मर्चेंट्स का प्रमोशन कर रहे हैं, उसके साथ अलग अलग गुड्स एंड प्रोडक्ट्स की प्रमोशन कर रहे हैं। तो कहीं ना कहीं pi network अपने आप में बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा है अभी के टाइम में। इस अब हम चलते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ। यहाँ पे आप सभी देखो बहुत सारी कोरिया के अंदर, फिलीपींस के अंदर और बहुत सारी अदर कंट्रीज के अंदर पाई के प्रमोशन बहुत ही अपर लेवल पे स्टार्ट हो चुके हैं। जैसा कि आप सभी को मैं कुछ फुटेज दिखाता हूँ, जैसा कि यहाँ पे आप सभी को देखने को मिलता है कितने सारे पाइनियर्स हर तरीके से यहाँ पे एंजॉय कर रहे हैं और उसके साथ सारी वीडियो फुटेज आप सभी के सामने है। और ऐसा एक जगह का नहीं है, बहुत सारी जगहों का है, जैसा कि मैं आप सभी के स्क्रीन पे यहाँ पे सारी चीज़ें शो कर रहा हूँ। अब हम बात करते हैं सेफ्टी विद pi network, जो मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया था किन चीज़ों को आपको फॉलो करना है। अगर आप इसको फॉलो करोगे तो आपका अकाउंट बिल्कुल सिक्योर रहेगा, नहीं तो आपके अकाउंट में कोई ना कोई प्रॉब्लम आ सकती है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, pi network अभी के टाइम में कोई भी आईसीओ के अंदर या किसी भी अलग क्रिप्टो एक्सचेंजेस पे लिस्टेड नहीं है और कहीं पर भी इसकी ट्रांजैक्शन या सेल स्टार्ट नहीं हो रखी, तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। Any party impersonality Pi network to its founder to conduct a sale और लिस्टिंग इलीगल। अभी के टाइम में आपको कहीं भी कुछ भी देखने को मिलता है वो प्रॉपरली इलीगल है, आपको उसकी तरफ बिल्कुल भी नहीं जाना है और अनऑथराइज्ड और फेक चीज़ों पे आपको ध्यान नहीं देना। अभी के टाइम में क्या हो रहा है, बहुत सारी अलग अलग पाई के नाम से वेबसाइट बन रही है और एप्लीकेशंस भी बन रही है जो कि प्रॉपर डुप्लीकेट उसी की तरह देखने को मिलती है। बट जिन लोगों को एकदम डिटेल में पता है कि कौन से वर्जन पे ये काम करता है, कौन सा वेरीफाइड है कि कौन सा वेरीफाइड नहीं है, तो इन सभी चीज़ों को आपको ध्यान में रखना होगा, तभी आप उस पर भरोसा करो। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, अगर आपको चेक करना है तो सबसे इंपॉर्टेंट आप उसकी फ़ैन फॉलोइंग पहले चेक करें, क्योंकि जो ऑफिशियल होगा उसकी फ़ैन फॉलोइंग ज़्यादा होगी और वेरीफाइड होगा, और जो ऑफिशियल नहीं होगा उसकी फ़ैन फॉलोइंग कम होगी और वो वेरीफाइड भी नहीं होगा। तो बहुत सी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। और प्रोटेक्ट योर सेल्फ, मतलब कि आप सभी को जो सस्पिशियस प्रोफाइल्स होती हैं उन सभी से दूर रहना है। अभी के टाइम में बहुत सारे ऐसे ग्रुप्स बने हुए हैं जहां पे आप सभी को बोलते हैं कि आप, हम आपको एक पाई का या दस पाई का इतने हज़ार डॉलर्स देंगे। तो बहुत सारे लोग लालच में आके सोचते हैं कि यार अच्छा खासा अमाउंट मिल रहा है, क्यों ना ले लें, क्योंकि अभी तो हमें पता नहीं कब तक ओपन मैनेट देखने को मिलेगा। तो इस सिचुएशन में आप उसको सेंड करते हो और आपको कोई भी रिवेन्यू देखने को नहीं मिलता। और उस सिचुएशन में बहुत सारे मेरे सब्सक्राइबर भी हैं जो कमेंट करते हैं कि हमसे ऐसा ऐसा कराया गया था और हमने किया, हमें एक भी रुपया नहीं दिया। और बहुत से लोग ऐसे भी हैं, किसी ने तो 100-200 पाई के कॉइन्स खोए हैं, किसी ने तो अपना अकाउंट ही पूरा खो दिया है। अकाउंट पूरा खोने का मतलब ये है, वो आपको लिंक शेयर करते हैं कुछ ना कुछ स्टोरी बना के, देन आप उस लिंक पे क्लिक करते हो, अपना पासवर्ड वगैरह डाल देते हो और लॉगिन कर देते हो। उसके बाद होता क्या है कि जो वो एप्लीकेशन होती है उसके पास पूरा एक्सेस होता है कि आपने क्या-क्या फिल किया है, और ये लोग इसी बीच में लगे होते हैं कि किसका अकाउंट केवाईसी वेरीफाइड है और किसके अकाउंट को हैक किया जाए जिसके अंदर ज़्यादा कॉइन्स है। तो तुरंत आपका अकाउंट, मतलब कि जैसे ही आपने लॉगिन किया, आपका अकाउंट का पासवर्ड वगैरह सारा कुछ चेंज करके उसके पास एक्सेस चले गया, ठीक है। और उस सिचुएशन में आप कुछ नहीं कर सकते और पाई कोर टीम भी आपकी कोई भी हेल्प नहीं कर सकती। साफ-साफ इस चीज़ को क्लियर किया गया है। और यहाँ पे बताया जा रहा है don't give out personal information to any online, जैसा कि किसी को भी आप ऑनलाइन कहीं पर भी अपनी ऑफिशियल कोई भी इंफॉर्मेशन है वो भी शेयर मत करो, पासवर्ड मत शेयर करो, पाई वॉलेट का जो भी चीज़ें हैं कुछ भी शेयर मत करो, चाहे आई मीन ओ टी पी आता है, कुछ भी आता है, ये सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपको लॉन्ग टर्म परफॉर्म करना है, आपकी सेफ्टी आपके हाथ में, अगर आप करोगे सेफ तो आप आगे तक जाओगे, सेफ्टी नहीं रखोगे तो आपका अकाउंट चुटकियों में गायब हो सकता है। अब हम बात करते हैं केवाईसी को लेके। जैसे कि आप सभी को अपना नेम चेंज करना है तो उस सिचुएशन में आपको किस तरीके से अपील करनी है। यहाँ पे basically pioneers can change their account name through machine automation. यहाँ पे एक मशीन ऑटोमेशन करके है जहाँ पे आप अपना नेम को चेंज कर सकते हो और वहाँ पे ह्यूमन वैलिडेटर देखने को मिलेगा, जहाँ पे स्मॉल स्मॉल आप सभी को वहाँ पे अपडेट्स देखने को मिलते हैं। Already been unblocked for KYC process, जो कि इजीली आप सभी के लिए अनब्लॉक हो जाएगा। जैसे कि आपने एक बार अप्लाई किया है और आप में कोई प्रॉब्लम आ रही है, देन आप ईमेल वगैरह कर सकते हो, नहीं तो वो मशीन ऑटोमेशन पे आपको वापस वहाँ पे मौका देखने को मिलेगा। Human validators will review name changes appeal in Q two after additional check on KYC applications and performance analysis. मतलब जैसे आप अप्लाई करोगे प्रॉपर सारे डिटेल को चेक करेगा, उसके बाद अगर आपके नेम में ज़्यादा गलती है उस सिचुएशन में वो आपको खुद ही बोलेगा कि आपके नेम में यहाँ पे प्रॉब्लम आ रही है, देन आप इसको चेंज कर सकते हो, अपील कर सकते हो। उससे पहले वो खुद प्रॉपर रिव्यू करेगा और आपको इस चीज़ की टेंशन नहीं लेनी। अगर कोई कमी आती है तो वो सामने से बताएगा कि आपके अकाउंट में कहाँ पे कमी हो रही है और किस चीज़ को आपको इंप्रूव करके या रीसबमिट का आपको बटन देगा, देन आप इजीली उसको अप्लाई कर सकते हो और फिर आपका वो कंप्लीट हो जाएगा। दोस्तों अब हम बात करते हैं जिस चीज़ का आप सभी को इंतजार था कि हम लग्जरी कार्स और आईफोन किस तरीके से परचेस कर सकते हैं। यहाँ पे बताया जा रहा है PiChain mall support GCV barter mobile phones luxury cars villas and buildings, we will get touch with malls managers Important information will be broadcast later, welcome to follow. अभी के टाइम में हो क्या रहा है कि बहुत सारी मतलब अलग अलग कंट्रीज़ के अंदर, एज अ चाइना के अंदर, वियतनाम के अंदर और इंडिया के अंदर भी बहुत सारी चीज़ें आपको देखने को मिलती है। जैसा कि यहाँ पे आप सभी को इंटरफेस देखने को मिल रहा है, जहाँ पे आईफोन 14 है और उसके साथ एज अ सैमसंग और भी तगड़े ब्रांड्स हैं जिनका प्राइस लाखों में रहता है, और उसके साथ यहाँ पे बहुत एक्सपेंसिव कार्स भी है जिनका प्राइस लाखों करोड़ों में रहता है, और उसके साथ रियल एस्टेट भी है, जो बिजनेसेस होते हैं या जो प्रॉपर्टीज होती है वो भी यहाँ पे आप सभी को देखने को मिलेगा। तो ये देखने को कैसे मिलेगा? तो यहाँ पे जो भी एज अ मैनेजर्स हैं, जो लोग इस चीज़ के टच में हैं, वो लोग अपने आप की लिस्टिंग कराएंगे। कहने का मतलब ये है कि अगर मेरे पास फ़ोन के बहुत ज़्यादा स्टोर्स हैं या मैं बहुत बड़ा प्रॉपर्टी डीलर हूँ तो मैं यहाँ पे लिस्टिंग कराऊंगा, और यहाँ पे लिस्टिंग कराने का मतलब ये होगा कि मेरे को प्रॉफिट होगा तभी तो मैं आगे भी से प्रॉफिट उठाऊंगा ना। कहने का मतलब ये है कि मैं बिजनेसमैन हूँ तो मैं जितना लगाऊंगा मुझे आउटपुट चाहिए, ठीक है। तो pi भी लगाएगा तो pi को भी आउटपुट चाहिए, तो कहीं ना कहीं pi भी आपसे कमाएगा और आप भी pi से कमाओगे। ये एक ऐसी चेन बनेगी जिसके अंदर आपका प्रॉफिट होगा, कंपनी का भी प्रॉफिट होगा और pi का भी प्रॉफिट होगा। और उन टेक्निकल चीज़ों को आपको समझने के लिए थोड़ा टाइम लगेगा, क्योंकि जो इनकी टेक्निकल टीम चल रही है वो एक ही नेटिव पे काम नहीं कर रही, एक ही जोनर पे काम नहीं कर रही, अलग अलग जोनर पे काम कर रही है। जैसा कि आपको पता है pi अभी चैट जीपीटी के अंदर भी एंटर कर चुका है, एज अ एनएफटीज, ठीक है, मेटावर्स, इन सभी टेक्नोलॉजीज के अंदर एंटर कर चुका है। बात की जाए इंडिया के बारे में तो इंडिया के अंदर अभी के टाइम में आप नॉर्मल स्मार्टफोन को खरीद सकते हो जो कि वहां पे लिस्टेड है, और उसके साथ आप कुछ प्रोडक्ट्स को भी खरीद सकते हो। बात की जाए कार बाइक्स की, तो कार बाइक्स के अंदर आप अभी केटीएम एक बंदे ने खरीदी है और उसके साथ आप नॉर्मल जो भी स्विफ्ट डिज़ायर वगैरह है वो सारी चीज़ें खरीद सकते हो। और ये सब भी डिपेंड करता है कि कौन बायर है कौन सेलर है। तो इससे आप एक चीज़ ये ध्यान में रखो कि pi अब एक तरीके से एक अलग लेवल पे जा चुका है और अब आपको इंडिया के अंदर भी बहुत सारे प्रोडक्ट्स धीरे-धीरे देखने को मिलेंगे। और जैसे ही ओपन मैनेट आएगा उसके बाद इसका जो 100% कंफर्मेशन है इसके प्राइस को लेके, तब आपको सारी चीज़ें देखने को मिलेगी। हाँ दोस्तों, तब आपको सारी चीज़ें देखने को मिलेगी, क्योंकि अभी एक्चुअल प्राइस नहीं है। और आप सभी को मैंने शुरू में एक प्राइस दिखाया था जो कि pi network के फाउंडर ने भी उस चीज़ पे कॉन्वर्सेशन की थी और उन्होंने प्राइस तीन लाख चौदह हज़ार यूएस डॉलर्स दिखाया था, जो कि एक बहुत बड़ा करोड़ों का अमाउंट होता है। तो इतना तो अमाउंट हो नहीं सकता, तो लाखों में तो अमाउंट जा सकता है ना। तो ये सारी चीज़ें भी आपको समझनी होंगी। यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें आपको स्टूपिड भी लग रही होंगी, हवा में लग रही होंगी, बट आप एज अ बिटकॉइन को देखो तो बिटकॉइन को भी लोगों ने हवा में लिया था और आज की डेट में वो 24-25 लाख तक है। और आज के टाइम में एक बिटकॉइन खरीदना हर किसी के बस की बात बिल्कुल भी नहीं है। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हो, क्या पता ऐसा टाइम आए कि एक pi का अमाउंट इतना ज़्यादा हो जाए कि नॉर्मल लोग इस चीज़ को बाय ना कर पाएँ। तो ये सारी चीज़ें पहले हो चुकी है, तो दूसरी बार होने में ऐसा कोई कोई शक नहीं है, ठीक है, ये बात भी समझनी पड़ेगी। I hope दोस्तों आपको समझ में आया होगा मैंने क्या बोला है, और अभी तक वीडियो पे बने हुए हो तो प्लीज़ गाइस एक लाइक ज़रूर कर देना, चैनल पे नए हो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे ज़रूर प्रेस कर देना। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।